नमस्कार मैं हूँ दीपी का पात्रे और आप देख रहे हैं tv30india.com PM नरेंद्र मोदी की वायोपिक पर बनी फिल्म 24 में को रिलीज होने जा रही है आपको बता दें ये फिल्म 11 एपरिल को रिलीज होने जा रही थी लेकिन फिल्म इतनी जादा बिवादित हो गई कि फिल्म को रोक देना पड़ा चुनाव आयोग ने PM मोदी की बनी इस फिल्म पर बैन लगा दिया था लेकिन अब चुनाव आयोग नहीं इस बैन को खारिश कर दिया इसलिए ये फिल्म अब रिलीज होने जा रही है आपको बता दे फिल्म में अभी नेता बिवेक ओवरोई है जो की नरेंद्र मोदी की लाइफ स्ट्रगल को इस फिल्म के द्वारा जनता के बीच प्रिजेंट कर रहे है लेकिन उससे पहले आपको बता दे कि इस फिल्म की बज़े से बिवेक ओवरोई पर बहुत से लोगों और बीजेपी के बिपक्षिप पार्टियों ने बिवेक ओवरोई पर आरूप लगाए थे कि बिवेक ओवरोई बीजेपी का चमचा है बिवेक ओवरोई ने इस फिल्म को बनाने के लिए पैसे लिए हैं बगेरा बगेरा जिस पर विवेक ओवरोय का कहना है कि जिसको जो सोचना है वह सोचे जिसको जो कहना है वह कहे क्योंकि नरेंद्र मोदी इतने करमठ और देशवक्त नेता है वह किसी अवी नेता का सहारा क्यों लेंगे देश के सबी लोग जानते हैं कि नरिंद्र मोधी जैसा PM देश को नहीं मिलेगा मेरी फिल्म का उद्देश ये है कि मैं जनता को दिखाना चाहता हूँ कि एक चाय वीचने वाला आम वैक्ती देश का PM कैसे बना, पीछे कोई political support नहीं था और मेरी फिल्म बस लोगों के बीच inspiration create करेगी मेरी फिल्म कोई political film नहीं है, मेरी फिल्म बस inspirational film है जो कि 24 मैं को release होने जा रही है अब देखना होगा कि 24 मैं को release होने के बाद ये फिल्म लोगों के बीच में कितनी जगाँ बना पाती है इसी तरह की और अधिक जानकारी के लिए आप TV30 इंडिया के Android एप को अपने Google Play Store से भी डाउनलोड कर सकते हैं और TV30 इंडिया की बैब www.tv30india.com पर भी विजिट कर सकते हैं जब तक के लिए दीजिये मुझे जादा धन्यवाद अपने आसपास की लिटरस्ट खबरों के लिए TV30 इंडिया को सब्सक्राइब करें और बैल आइकोन को प्रेस करें